Please subscribe and don't forget to press the bell icon to get notified whenever we upload a new video. जमू कश्मीर के बांदीपूरा जिले के गुरेज इलाके में खुस्पैट की कोशिश कर रहे आतंकियों से इन जवानों की भारी मुटफेड हुई थी जिसमें गोलियां लगने से ये लोग कमभी रूप से घाल हो गए थे इसकी बाद सभी को अस्पताल में भरती करवाय गय आज सुभा मुंबई में मलाड आर्मी कैंप से मीरा रोड पर उनके घर पर पहुंचाये गया जानकारे के मताबिक सुभा साड़े तस बजे शहीद मेजर का अंतिम संसकार किया जाएगा उसे पहले उनके परिवार वाले और आम लोग शहीद को शद्धांजली दे रही हैं पूरा परिवार गमकीन है और इस मुश्किल खड़ी में बड़ी संख्या में लोग उनके घर पहुंच रही हैं शहीद मेजर कौस्तुब प्रकाश राने 29 साल के थे और 2011 में सेना में शामिल होई थे महराश्व के थाने के रहने वाले मेजर राने के परिवार में पतनी और इस बीदिता है थे क्योंकि 29 साल की उम्र में जिस तरह से कौस्तूफ राने ने आतंकियों से लोहा लेते हुए अपनी जान गवादी उसको देखा हर किसी को गर्व है उन पर हर कोई उनका अंतिम दर्सन करना चाहरा है और से यहां पर लाइन भी लगी हुई आप देखते हैं अलग लाइने ह हैं वहाँ पर लगी हुई है चाहिए मैलाएं हो चाहिए पुरुस हो हर कोई उनका एक अंतिम दर्सन पाना चाहता है कि कल से लोग इंतिजार कर रहे थे लेकिन प्रक्रिया पूरी नहीं आपको नहीं आपाया था लेकिन आशुबा जब पहुचा तो उनके घर के सामने भी रिवाज है उसको पुरा किया गया और उसके बाद फिर यहां पर अंतिम दर्सन के लिए रखा गया है जहां पर अंतिम दर्सन की प्रक्रिया चालू हो चुकी है थोड़ी देर बाद करीब आधे से घंटे के बाद जो है यहां से उनकी स्वयात्रा सम्षान भूमी जो यहा और इस वगत होगी दिवाकर सिंग लाइब मजूद हैं शहीन मेजर कौस्तो बराने की घर से दिबाकर हम आपकी रिपोर्ट भी देख रहे थे, माहौल गमकीन है, लोग उन्हें शद्धांश्री दे रहे हैं, लेकिन सवाल ये खड़ा होता है कि पाकिस्तान को जवाब कब मिलेगा इस शाहदत का? अंतीम दर्सन पाने के लिए और इस व्यातरा में सामील होने के लिए सिर्फ भीडा रोड से बूर दूर याकों से लोग आए हैं जो भी सुन रहा था और तुबा से यहां पर पहुंची थी उनके धर पर तो यहां पर तस्बीरों आप देखे जन समू जो है भारत माता की जय की परवाना करते हुए अपने परिवार की परवाना करते हुए देश के लिए जान दे दिया जाहिरती बात है जो इस समय इस्ती है आप तस्बीरों से यह अंदाजा लगा सकते हैं कि कौस्थोब राने के सवयात्रा में फुरा जन समू उमर पड़ा है हर कोई कल से इंतिज यात्रा निकल चुकी है मेरा रोड जो यहां पर समसान भूमी है श्यसन के पास में वहां पर यह जाएगी दस से पंद्रा मिंट का जो वक्त लगेगा इसको पहुंचने में और उसके बाद गौड ऑफ हॉनर देने के बाद मेजर कौस्थू राने को अंति विदाई यह की दासंसकार किया जाएगा हलाकि उनके पूरे परिवार में उनकी पत्नी है उनकी पहन है उनका एक थोटा बेटा है डाई साल का अगस्त्या राने वो पुरा परिवार रिलेटीव दो सब लोग बहुत गमगीन है आखों में आसू है देश का बीर जवान आज अपनी अंति म दो भी इसमें शामिल हुई है अंतिम यात्रा में कैसे लोग शहीद मेजर कौस्तूब राने को याद कर रही हैं देखें दो चीसे हैं जसमे चाहे बच्चे हो चाहे बुटे हो या जवान हो हर कोई कौस्तूब राने को नम आखों के साथ विदाई दे रहा है और इसलिए स्कूल के जो बच्चे हैं क्योंकि कौस्तूब राने इसी इलाके में हॉली क्रॉस स्कूल है इसके लावाल स्कूल है जहां पे उन्होंने पढ़ाई की थी और उस स्कूल के बच्चे यहां पे आये हैं उस स्कूल के टीचर आये हैं जिन्होंने कौस्तूब राने और फिर वो जो है सेना में भरती हुए 2018 में जनवरी में उन्हें मेजर का प्रमोशन मिला था इसके पहले कैप्टन थे लेकिन जिस तरह से इतनी कम उर्म में बहादुरी का आवार्ड भी उनको मिल चुका है और इतनी कम उर्म में मेजर बन जाना कहीं ना कहीं कौस्तूब राने की जाबाजी और उनकी जो बीरता है उसको साबित करता है और कल जब कुछ एक्स आर्बी में से हमारी बात हुई तो उनका कहना था कि कौस्तूब जो है वो हमेशा टीउटी से आगे बढ़के काम करते थे बतलब अपनी जान की परवाण नहीं करते थे भारत माता की सोचते थे देश की चिता करते थे और साइध यही वजा है कि आतंकियों के साथ जो लोहा लेते हुए उन्होंने अपनी जान की परवाण नहीं कि कर रहे हैं कि देश किल्व कुर्बानी दी है उनके जाबास बेटे ने आपसे जानना चाहेंगे कि शहीद मेजर की अपनी परिवार से आखरी बार बातचीत कब हुई थी कब वो अपने परिवार से मिलने आये थे और कौन-कौन लोग उनके परिवार में शामिल हैं कर देखें उनके परिवार में उनकी पत्नी है उनका थाई साल का एक बेटा है और एक बहन और माताब विता है प्रकासकुमार और प्रताब राने से उनका कहना था कि अजब फून आता था परिवार के लिए घर यहां तो बात करने के लिए बिलकुल सामने नहीं है क्योंकि इस दुख की घड़ी में अपने बेटे को विदाई दे रहा है और ऐसे में जो इस्थिती यहाँ पे है आखे नम है उनकी हाला कि गर्व भी है लेकिन दुख की घड़ी उनके लिए ज़्यादा है अंतिम यात्रा में बड़ी संख्या में लोग पहुंचे है उनके जाबाजी की किस्से आप बता रहे हैं कि लोगों को सुनने को मिलते रहते थे और कम उम्रमनों ने काफी कुछ हासिल कर लिया देश के लिए वालिदान दिया क्या कोई मंत्री भी वहां पर पहुंचा है इस आखरी यात्रा में कोई बड़ा नेता इस आखरी यात्रा में पहुंचा है कि आज तो कोई नेता राजमता अभी तक नजन नहीं कोई मंत्री नहीं नहीं आया लेकिन कल जब उनका बॉड़ी जो दिल्ली से मुंबई के लिए रवाना हुआ था तो सिक्षा मंत्री बिनोत तावड़े उसे नेता प्रताफ सरनाइक और साथी साथ कई अन जो नेता है ले जा रहा हो वहांगा उन-के लिए जब माड़ी के करीम यहां पर ले आया गया है और तब से जब से बॉड़ी उनकी घर पे आई लोगों का ताता लगना यहां पर सुरू हो गया अंतिम दर्सन पाने के लिए उनको देखने के लिए उस देश के उस बीर जवान को देखने के लिए देश के बेटे को देखने के लिए कि आखिर इतनी कम उम्रों में बीरता का बिल्कुल दिवाकर हम तस्वीरों में देख पा रहे हैं कि उनकी अंतिम यात्रा के लिए जन सैलाब उमर पड़ा है, लोग वहाँ पर काफी तादाद ने पहुंचे हैं, नम आखों से उनको यात कर रही है, साड़े दस बजे के लगभग शहीद मेजर का अंतिम संसकार किया जाएगा, गुरेज में शहीद हुए राइफिल मैं मन्दीप सिंग का परिवार उत्राखन के कोटवार में रहता है, उनका पार्थिव शरीर जब उनके गाउं पहुंचा तो परिवार में मातम पसर गया, 26 साल के शहीद राइफिल मैं मन्दीप सिंग 2012 में सेना से जोड़े थे, उनकी शहादत के बाद परिवार में उनकी मा और दूसरे सदस से गमकीन है, गुरेज में शहीद हुए चार जवानों में हर्याना के अंबाला के रहने वाले शहीद गनर विक्रमजीत सिंग भी शामि हुए थे, उनके परिवार में पतनी हैं और दूसरे सदस्य हैं। शहीद को नमाखों से शद्धांचली दी। शहीद हमीर का अंतिम संसकार पूरे सैनिक सम्मान के साथ आज पूनानंद घाट पर किया जाएगा। शहीद मेजर राने की खर सेुए दिबाकर हम सुन रहे थे क्योंकि मेजर राने के चार साथी भी इस गुरेज हमले में शहीद हुए। और अब शहीद के परिवारों की तरफ से एक ही मांग की जा रही है कि सेना को खुली छूट दी जाए। पिल्कुल जिस तरह से लगातार घटनाय कस्मिर में घट रही है जवान सईध हो रहे हैं। पाकिस्तान को जवाब कब दिया जाएगा तब जब जबान लगातार मरते रहेंगे तब जब दिया जाएगा या फिर उसको कई न कई अंकुष लगाया जाएगा। नई सरकार पाकिस्तान में जरूर आई है लेकिन यही बात कही जा रही है कि हो सकता है प्रधान मंतरी पाकिस्तान जाए लेकिन पाकिस्तान जाने पहले इन चीजों को प्रधान मंतरी को ध्यान देना चाहिए कि लगातार देश के जवान सईध हो रहे हैं उसका जबाब पा परिवार को कोई अच्छी पोश्ट पर नौकरी दी जाए क्योंकि इस दुख की गड़ी में इनका एक 20 साल का बेटा है और कोई उनके साथ में नहीं है, तो मेरी निवेद नहीं कि सरकार को, और सभी मंत्रियों महाराष्ट के मंत्रियों दिली सरकार से भी मेरी विनूंती है, कि जल्दी से जल्दी इनके परिवार को एक कोई अच्छी पोस्ट पर दी जाए ताकि इनका घर बुतरा सकाए पाकिस्तान को जबाब कैसे दिया जाए पाकिस्तान का जबाब अभी टीट फो टेट जैसे का तैसा दिया जाए पाकिस्तान ऐसा एक आतंगवादी देश बन गया पूरा वर्ल्ड ने माना है कि एक आतंगवादी देश है उसके बाद भी अगर हम उसके पर कुछ एक्षन नहीं लेते है तो हमारी कायरता है इसलिए हम सबी से चाहते है कि अभी इन्होंने एक जार जवान मारे है चार की बहुत ही दुक बात है कि इस तरह से अगर इस तरह से अगर घरता आथ है आधनिया प्रदान मंत्री बहुत ही एच्छे काम करें लेकिन जवान कबेंगे इसका तो कही ना कही सरकार को हल डूटना पड़ेगा पकिस्तान को जवाब देना पड़ेगा कही ना कहा जवाब नहीं देंगे तो यह जो देश का गुस्सा है वो कही ना कही सरकार पर भारी पड़ेगा दिवाकर तो हर तरफ से यही मांग उठाई जा रही है कि सेना को खुली छूट दी जाए जवाबी कारेवाई से काम नहीं चलेगा वहाँ पर जो है आतनबादियों को मारना होगा ताकि इस तरह की तस्वीरें हमें दोबारा देखने को ना मिले दिवाकर बहुत बहुत शुक्रिया आपका जमकश्मीर के घुरेज में मंगलवार को हुई मुढभेड में शहीद हुए चार जवानों का अंतिन संसकार किया जाएगा इन में शहीद मेजर कौस्तुर प्रकाश राने राइफल मैं हमीर सिंग राइफल मैं मन्दीप सिंग रावत और गनर विक्रम जीत सिंग शामिल है घुरेज में शहीद हुए इन चारों जवानों ने आतंकियों की घुसपैट की कोशिश को नाकाम कर दिया था और मुढभेड में दो आतंकियों को भी बार किराया था लेकिन इलाज के दौरान किसी की जान नहीं बचपाई तो ये हम आपको दिखा रहे हैं जब उनका फार्थर शरीर यहाँ पर पहुंचा ये सभी जो शहीद हुए है इस दौरान उनके तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं गुरेज के शहीदों को सलाम किया जा रहा है उनके उसे हुई मुटभेड में शहीद मेजर राने का पार्थफशरी राथ सुभे मुंबई में मलाद आर्मी कैम्स से ठाने में मीरा रोड पर उनके घर पहुंचाया गया जानकारी के मताबिक सुभा साड़े दस बजे शहीद मेजर का अंतिम संसकार किया जाएगा उससे पहले उनके परिवार वाले और आम लोग शहीद को श्रधांजली दे रहे हैं पूरा परिवार अगमगीन है और इस मुश्किल घड़ी में बड़ी संख्या में लोग उनके घर पहुंच रहे हैं शहीद मेजर कौस्तूब प्रकाश राणे 29 साल के थे और 2011 में सेना में शामिल हुए थे महराश्र के ठाने के रहने वाले मेजर राणे के परिवार में पत्नी और एक बेटा है मेजर कौस्तूब राणे के अंतिन दर्सन की प्रक्रिया उनके मेरा रोड इस्ति घर पर शुरू हो चुके है मैं आपको तस्वीरे दिखाऊंगा कैमरामेन से कहीं दिखाएं जो तस्वीरे हैं आप देख सकते हैं यहां पर उनके घर के अंदर जो बनाया गया है अंतिन दर्सन क लिए जगा वहांपे उनकी बॉडि रग दिक रहतया और दर्सन की प्रक्रिया करीब 10 में पहले सुरू हो गई है लोग जो है शुबा से यहां पर ताताल लगा हुए था उनके अंतिम दर्सन के लिए जब से बॉडी सुभा साड़े च्छे बेजे के आसपार पहुंची थी लोग यहां पर लगातार पहुंचना शुरू हो गए थे क्योंकि 29 साल की उम्र में जिस तरह से कौस्तुफ राने ने आतंकियों से लोहा लेते हुए अपनी जान गवादी उसको देखा हर किसी को गर्व है उन पर हर कोई उनका अंतिम दर्सन करना चाहरा है और यहां पर लाइन भी लगी हुई है आप देखे पहुंचा तो उनके घर के सामने भीड लगने लगी तमाम जो है इसलिए भीड को देखते हुए पुलिस का इंतजा किसी तरह का बिगड़े ना सब सांती पूर्ण चलता रहे इसके लिए व्यवस्ता कर रहा है और साथी साथ उनके परिवार वाले उनके सव के साथ मौजूद है थोड़ी देर पहले उनके घर पर रखा गया तर सव जहां पर उनके परिवार जो रीत रिवाज है उसको पु खत्म का रहा है चलता अरहे है कैसी तूरह पहले निकलेगी गुरेज में शहीद हुए राइफल मैन मंदीप सिंग का परिवार उत्तरा खंड के कोड़ द्वार में रहता है उनका पार्थिव शरीर जब उनके गाउं पहुंचा तो परिवार में मातम पसर गया 26 साल के शहीद राइफल मैन मंदीप सिंग 2012 में सेना से जुड़े थे उनकी शहदत के बाद परिवार में उनकी माँ और दूसरे सदस्य गमगीन है वही गुरेज में शहीद हुए चार जवानों में हरियाना के अंबाला में रहने वाले शहीद गनर विक्रमजीत सिंग भी शामिल थे आज सुभे उनका पार्तिव शरीर भी अंबाला में उनके पैत्रिक गाउं पहुँच गया 25 साल के शहीद विक्रमजीत 2014 में सेना में शामिल हुए थे उनके परिवार में पत्नी हैं और दूसरे सदसी हैं जमो कश्मीर के गुरेट सेक्टर में आथंक्योगित रूस्पैट की कोशिश को नाकाम कर शहीद हुए जवानों में उत्तराखन के शहीद राइफल मैन हमीर सिंग पोख्रियाल भी थे 27 साल की उम्र में शहादत को गले लगाने वाले हमीर सिंग का पार्तिव शरीर जब र अमर रहे के नारे लगाए और शहीद को नामाकों से शद्धाज लिदी शहीद हमीर का अंतिमसंसकार पूरे सैने सम्मान के साथ आजपूर्ण अंद खाट पर किया जाएगा एक बार आरपार की लगाई हो ताकि हम उन्हें साथ दिन में उनका पस्त कर सके उन्हें नाके चने दवा सके ज़्यादा क्या बोलूँ तड़का मेरा सेर था पूरी सेना अमरी सेर है पर फाज को खुला छूड दे जाए यह नहीं के लोशी में पाक्षाजी तरब से फैर होता है बोलता हम जबावी कारोय दे रहें नहीं जबावी कारोय इसी नहीं होगा सिथा अड़क कब तक कैसा होगा कम से कम साल में 400-500 तो हमारी से भारते सेना के जवान साधा दे चुके हैं वो देते हैं इसा कभी नहीं होना चाहिए झाल